तो दोस्तों आज हम KFC visit कर रहे हैं तो मैं KFC का जितना भी वेज मेन्यू है सब मैंने ऑर्डर किया था। इनके वेज मेन्यू में जितना भी आइटम है सब मैंने ऑर्डर किया था। मैं भी फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा हूँ ये KFC का आउटलेट। तो हम अनबॉक्सिंग करते हैं एक एक करके आइटम। तो मैंने ऑर्डर क्या किया था सब मैं आपको डिटेल्स में बताऊँगा। एक एक करके हम ऑर्डर को अनबॉक्स करते हैं। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो ये है वेज लॉन्गर वेज बर्गर है ये। फिर ये है वेज पैटी एक ऑर्डर किया था मैंने, एक वेज जिंगर बर्गर ऑर्डर किया था, फिर एक वेज बिरयानी बकेट मैंने ऑर्डर किया था, फिर डेजर्ट्स में मैंने किया था इनका चॉको लावा केक और कॉफ़ी मूस केक किया था। तो ये सब जितना भी मुझे वेज मेन्यू में जितना भी आइटम दिख रहा था मैंने सब का सब ऑर्डर कर दिया था KFC का, क्योंकि मेरा भी फर्स्ट टाइम है। और आज हम KFC review करेंगे पूरा उसका वेज मेन्यू। तो ज़रूर आप भी वीडियो एंड तक देखिएगा और आपको भी पता लगेगा ये वेज भी सर्व करती है। तो ये वेज लॉन्गर बर्गर है। तो ये इसका बन देख सकते हैं, कुछ ऐसा लॉन्गर सा बन दिया है। बट इसमें जो पैटी था वो जो रेगुलर स्मॉल पैटी है वही पैटी था, और लेटस था, मेयोनीज था और एक स्पाइसी तंदूरी टाइप एक सॉस दिया था इन्होंने इसमें। तो अभी हम टेस्ट करके देखते हैं कैसा है ये। तो मुझे टेस्ट करके थोड़ा सा ना स्पाइसी पंच आया, तो मुझे इतना स्पाइसी पसंद नहीं है, तो मुझे ये थोड़ा ओके ओके लगा। तो मैं इसे रेट करूँगा सेवन आउट ऑफ टेन। तो अगर आपको स्पाइसी पंच पसंद है या स्पाइसी फूड पसंद है तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो टिक्की तो उनका रेगुलर टिक्की था। अभी हम वेज टिक्की ट्राई करेंगे इनका। तो वेज टिक्की इनका कुछ ऐसा दिखता है, छोटा सा पैटी है। तो इसमें फीलिंग जो था, जो ग्रीन पीस था, मटर, कैरेट था, गाजर का, आलू और बस यही फीलिंग है, और स्वीट कॉर्न का फीलिंग है। बट ये पैटी ना क्रिस्पी था और मुझे पैटी टेस्ट में बढ़िया लगा, इतना कुछ मतलब गंदा सा नहीं लगा, अच्छा लगा मुझे ये। तो आप भी ये ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो मैं इसे रेट करूँगा एट आउट ऑफ टेन। तो आपको मैं रेकमेंड करूँगा आप वेज पैटी ज़रूर ट्राई करना, और जितना भी वेज मेनू है सब में यही पैटी उनका रहता है। तो अभी हम का ट्राई कर रहे हैं वेज जिंगर बर्गर। तो वेज जिंगर बर्गर कुछ ऐसा दिखता है, गौरमेट सा पैकिंग आता है, गौरमेट बर्गर में आता है उनका वेज बर्गर में। तो ये इतना बड़ा बन है, सिसमे सीड वाला बन है। तो इसमें जो same veg patty, double veg patty दी होती है, लेटस होता है और तंदूरी मेयोनीज के साथ वो सर्व करते हैं। गवर्नमेंट बर्गर है बट इतना ये सब दे रहे हैं तो यही बहुत है, क्योंकि ये इंडिया में ही वेज फूड सर्व करते हैं, बाकी कौन सी भी कंट्री में नहीं करते। तो अभी हम टेस्ट करके देखते हैं। इन्होंने ना तंदूरी सॉस कुछ ज़्यादा ही डाल दिया था, इसलिए थोड़ा मेसी हो रहा था। तो टेस्ट में मुझे ये बहुत ही बढ़िया लगा, तो मैं इसे रेट करूँगा 9.5 आउट ऑफ 10। तो आपको मैं ये बर्गर भी रिकमेंड करूँगा, आप ज़रूर ये बर्गर ट्राई कीजिए, क्योंकि इनका वेज पैटी जो है ना वो टेस्टी है, तो इसलिए वो टेस्ट ना इन्हांस कर देता है। तो अभी हम ट्राई करेंगे इनका वेज बिरयानी बकेट। ये भी मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ। तो ये कुछ स्पाइसी ग्रेवी देते हैं, इसके साथ एक पैटी देते हैं, veg patty, same veg patty है, और ये मसाला राइस है। तो हम एक एक करके इसमें ट्राई करेंगे। ये कुछ ऐसी ग्रेवी है, स्पाइसी ग्रेवी है।
तो ये हम ग्रेवी मिक्स करके राइस के साथ ट्राई करेंगे, मसाला राइस के साथ में इनका बिरयानी। मुझे तो ये लगता है कि नॉन वेज और वेज का बिरयानी का राइस तो है सेम ही होता होगा, खाली इसमें वेज पैटी है उसमें लेग पीस होता होगा। तो मैंने टेस्ट तो किया, मुझे ये बहुत ही बढ़िया लगा। तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए वेज मेनू इनका भी। तो मैं इसे रेट करूँगा टेन आउट ऑफ़ टेन। तो मुझे मुझे ये बहुत ही बढ़िया लगा इनका वेज मेनू। तो आप ज़रूर वेज मेनू के एफ सी का कभी ट्राई कीजिए। आप नॉन वेज ट्राई करते हैं, अपना नसीब है कि ये इंडिया में वेज फूड सर्व कर रहे हैं, तो ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। तो फिर हम अभी ये ट्राई कर रहे हैं कॉफ़ी मूज केक। ये कुछ ऐसा दिख रहा है, मुझे डिलीवरी आते आते कुछ ना 20 से 30 मिनट लग गए थे, तभी भी ये थोड़ा बढ़िया सा था। थोड़ा सा नॉर्मली पिघल गया था, इतना नहीं, बट टेस्ट में ना कुछ इतना फ़र्क नहीं आ रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कोई मोका कॉफ़ी पी रहा हूँ। तो यही इसका टेस्ट था, बढ़िया सा था। तो ये भी आप रिकमेंड करूँगा, इसे मैं रेट करूँगा नाइन आउट ऑफ़ टेन। तो इसका कॉस्ट भी मुझे कुछ ना वन ट्वेंटी गिरा था, तो इतना भी कॉस्टली है नहीं है ये। तो आप ज़रूर इनका ये भी आइटम ट्राई कीजिएगा। तो अब हम ये मेनू में लास्ट आइटम ट्राई कर रहे हैं चोको लावा केक। तो ये पैकिंग के मामले में तो अव्वल ही है। पैकिंग के लिए मैं इनको ten out of ten rate करूँगा। तो ये चोको लावा केक मुझे सिस्टम इनका समझ में नहीं आया। चोको लावा केक जनरली ना हॉट होता है, बट ये ना कोल्ड सा था, जैसे रेफ्रिजरेटर किया हुआ था। तो मुझे आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि ऐसा होता है क्या, इनका चोको लावा केक ठंडा होता है क्या। तो मैं, मुझे ये ठीक ठीक लगा, इतना भी कुछ ग्रेट नहीं लगा, because ना ये थोड़ा सा ना कोल्ड सा हो रखा था। तो मैं इसे रेट करूँगा सिक्स आउट ऑफ टेन। तो मैं ज़रूर आपको बोलूँगा कि इनका सब वेज मेन्यू आइटम ट्राई कीजिएगा। बाय।